अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel star cooking. और आज मैं बना रही हूँ दही बड़े। तो दाल को मैंने भिगो, दो कप दाल ली थी और इसे चार से पाँच घंटा मैंने भिगो दिया था। अब इसे मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लूँगी मैं। आ, हो सके तो बिना पानी के ही पीसो। अगर आपको ऐसा लगता है कि पानी तो फिर आधा कप के करीब ही पानी यूज़ कीजिए, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालते हैं। तो देखिए ये इस तरीके से मैंने थोड़ा दरदरा, बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं, मतलब बस रवे की किस तरीके से हमें हाथ पे इसकी कनी लगती है, बस इस तरीके से। और बस ऐसा ही मुझे चाहिए था तो मैंने इसको पीस लिया है। मैंने आधा कप के करीब इसमें पानी ऐड किया था। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। तो यहाँ मैंने एक चम्मच नमक लिया है और एक चौथाई चम्मच मैं इसमें डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। जी हाँ, अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। ट्राई कीजिएगा आप लोग भी। बस इसी तरीके से अब मैं इन सब, इन दोनों चीज़ों को मिलाकर इसे अच्छे से फेंटते जाए, इसे एकदम फ्लफ़ी बना ले। इसके अंदर सब एयर आ जाना चाहिए और अच्छे से फेंटे इसे। तीन से चार मिनट, हो सके तो पाँच मिनट भी फेंट सकते हो। फेंटते जाए। देखिए किस तरीके से ये फूल जाएगा, क्योंकि एयर इसके अंदर पूरा एयर आ जाएगा तो ये एकदम इसके जो बड़े हम बनाएंगे वो एकदम ऐसे कापूस के जैसे एकदम फूले फूले और एकदम सॉफ्ट अंदर से बहुत ही अच्छे बनेंगे। बस अब देखिए फेंटने के बाद ये इसे मैं डाल रही हूँ खट्टा सोडा, यानी कि मीठा सोडा भी बोलते हैं जिसे। तो ये मैं थोड़ा सा ही डालिए, ज़्यादा नहीं। और इसके साथ भी इसे अच्छे से फैले आ, मिक्स करते जाए, पहले अच्छे से मिला ले, अच्छे से एकदम हिला के इसको ना, ये जो खट्टा सोडा भी इसमें डाला है इसकी वजह से ये और हल्का हो जाएगा, मतलब और फ्लफ़ी हो जाएगा ये। और आप दही बड़ों को जितना अच्छा इसके दाल को आप फेंटोगे ना, उतना अच्छा ये दही वड़ा बनकर तैयार होता है। और बस अब ये रेडी है। मैं यहाँ साइड में तेल गरम करने रख देती हूँ। तो ये रेडी है। अभी मैंने साइड में तेल गरम करने रख दिया था। देखिए तेल गरम हो चुका है। इस तरीके से आप अपने हिसाब से छोटे बड़े जितने आपको जो साइज़ का आपको दही वड़ा बनाना है वो साइड साइज़ से आप दही वड़ा बना सकते हो। तो बस इस तरीके से मैं बना लूँगी। सभी दही वड़ों को फ्राई कर लूँगी और इन्हें लाइट गोल्डन होने तक के पकाऊँगी। और इसे फ़ौरन ना पलटे, इसे दो से तीन मिनट पहले एक साइड पकने दें, उसके बाद इसे दूसरी साइड से पलटे। देखिए और ये एकदम फूल के और डबल हो जाएंगे।
तो अभी इसमें जितने आ जाएंगे मैं उतने इसमें डाल के एक ही बारी में फ्राई कर लूँगी। तो जहाँ जहाँ मुझे जगह खाली लग रही है मैं वहाँ वहाँ ये देखिए। और ये फॉक्स की मदद मदद से आप इसे पलटाओगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। ये देखिए, इसकी मदद से आप अगर बड़ा चम्मच या बड़ा झारा कुछ आप यूज़ करोगे तो ये टूट भी जाते हैं, अंदर तेल भर जाएगा। तो आप इसे इसी तरीके फोक की मदद से आप इसे इस तरीके से, बस ये देखिए कितने फ्लफ़ी और कितने मस्त बने, एकदम फूले फूले से। और बस गोल्डन कलर आएगा तो फिर हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, है ना, कितने कमाल के दिख रहे, माशाल्लाह। तो बस ये देखिए ये रेडी है। अब इसे हम रूम टेम्परेचर के पानी पानी के अंदर इसे निकाल देना है। कोई स्पेशल पानी नहीं चाहिए कि ठंडा पानी। इसी तरीके से मैं इसे पानी में निकालती जाऊंगी और इसे और ये पानी में भीगने देंगे। मैं जब से दूसरे वड़े फ्राई कर रही हूँ वहाँ तक के ये पानी में भीगे रहेंगे, तो समझ लीजिए ना, और दस मिनट तक के मैं इसको पानी में रहने दूँगी। और अभी मैं ना ये दही ली है मैंने, और ये पंजाबी दही है देखिए। तो ये एक डब ये डब्बा था मेरे पास, तो आधी हम लोग ने यूज़ कर ली और आधी मेरे पास है। तो अब मैं ये दही को इसमें निकाल लूँगी। ये देखिए एकदम थिक दही जो होती है ना वो है स्वीट दही। खट्टी दही का इस्तेमाल ना करें, जो मीठी पंजाबी दही बोलते हैं तो वो वाली दही ले आप। तो अभी मैं इसमें शक्कर ऐड कर रही हूँ। तो शक्कर मैंने करीब तीन तीन चम्मच, ढाई चम्मच के करीब शक्कर ऐड किया है इसके अंदर। और पिंच ही मैं एक चौथाई चम्मच के करीब इसके अंदर नमक ऐड कर रही हूँ। बस अब इसे अच्छे से बीट कर ले, मिला ले, ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे और ये स्मूथ सा एक पेस्ट बन जाए, एकदम पतला सा। और अभी मैं इसमें पानी भी ऐड करूँगी। पहले मैं दही को अच्छे से बीट कर लेती हूँ। ये देखिए शक्कर भी इसमें मिल जानी चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि शक्कर इसमें कम है तो आप ऊपर से और शक्कर डाल सकते हो। तो अभी मैं इसमें आधा ग्लास के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। मैं इसकी थिकनेस चेक करूँगी कि ये कितना पतला है कितना थिक है, वो हिसाब से मैं, मेरे को लग रहा है ये और थोड़ा ये है तो मैं इसमें अभी पानी और थोड़ा डालूँगी। और देखिए अभी ये तो अच्छे से मैं अब आपको दिखाती हूँ कि इसकी आ, ये कैसी है थिकनेस और ये पतला कितना है। तो देखिए बस इस तरीके का ही चाहिए। अगर आप इसे ज़्यादा थिक रखोगे ना तो जो हमारे दही बड़े हैं ना उसके अंदर दही नहीं जाएगा। अब इसको मैं ले लूँगी और देखिए ये पानी में भीग भीग गए थे, तो इसे हल्के हाथ से इस तरीके से प्रेस करके इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल ले। इसे ज़्यादा पुश ना करें वरना ये फट जाएंगे। बस इस तरीके से ये देखिए जैसे मैं निकाल रही हूँ। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा ज़रूर। तो ये देखिए बहुत से लोग ईद के दिन शीरकुरमे के साथ इसको नमकीन के लिए भी बनाते हैं, अच्छा लगता है।
तो ये देखिए इस तरीके से। तो अभी मैं सब दही बड़े इसमें से निकाल लूँगी और जो मैंने फ्राई करने रखे थे वो इसी पानी में मैं उन्हें भी डाल दूँगी। तो अभी मैं ये निकाल रही हूँ। फिर जो दूसरे मैंने फ्राई किए हैं वो उसमें डाल के उसे साइड में कर दूँगी। तो देखिए अच्छे से निचोड़ ले इसे, दबा दबा के निकाल ले पानी एक्स्ट्रा। ये देखिए सही सारे दही बल्ले मैंने इसमें निकाल लिए। आओ अब मैं इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ। तो ये प्लेट ली है मैंने, देखिए अब इसके अंदर जितने सेट हो जाएंगे इस प्लेट की साइज़ के हिसाब से मैं उतने इसमें सेट कर दूँगी। तो अच्छे से इसे अरेंज करें प्लेट के अंदर पहले तो, ये ऐसे इस तरीके से। अब मैं इसके ऊपर दही डालूँगी, जो दही हमने भी फेंट के रखी थी। तो ये देखिए, तो दही बड़े के ऊपर अच्छे से इसके ऊपर पहले दही डाल दे। ये देखिए मैं चारों तरफ से, और अच्छा ज़्यादा दही आप अगर डालोगे ना तो जो दही वड़ा है वो दही को अंदर एब्ज़ॉर्ब कर लेगा, तो अंदर से भी इसको जो दही का फ्लेवर है वो अंदर तक के जाना चाहिए, तो ही ये खाने में अच्छे लगते हैं। और दही डाल के ना इसको आप आधा घंटा रख दें। देखिए ये मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है, इससे भी बहुत ही एकदम अच्छा टेस्ट आता है, जैसा हम बाहर खाते हैं उसी तरीके का। और ये लिया है मैंने लाल मिर्च, इसके ऊपर बहुत से लोग हरी मिर्ची का चटनी जैसे कि पेस्ट वो भी डालते हैं, लेकिन बच्चों के हिसाब से मैंने वो चटनी नहीं डाली। अगर आपके यहाँ तीखा खाते हो तो आप यूज़ कर सकते हो हरी मिर्ची का पेस्ट। अब ये होम मेड इमली की चटनी है, तो ये मैं इसके ऊपर पहले इसे डाल दूँगी। ये देखिए माशाल्लाह कितनी प्यारी प्लेट लग रही है, देख के ही खाने का मन हो रहा है। और ये लीजिए हमारे दही बड़े जो है वो रेडी है। आप लोग भी घर में कम बजट में आप बना सकते हो, बाहर जाके आप इतनी महंगी प्लेट खाते हो, आप उतने पैसों में कई प्लेटें घर में इस तरीके की बना सकते हो। और मैं अभी आपको तोड़ के दिखाऊंगी ये कितने सॉफ्ट है। ये देखिए, देखिए कितने सॉफ्ट है। ये देखिए इसका टेक्सचर माशाल्लाह। तो ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। क्या?
मुझे साफ कर।